नमस्कार, आप देख रहे हैं ऑलवेज न्यू मूवी अपडेट्स। देखिए, अगर हम बॉलीवुड एक्टर्स की बात करें तो काफ़ी कम ऐसे बॉलीवुड एक्टर हैं जो कि धर्म पे या रिलीजन पे कभी कुछ बोलते हैं या अपनी बात सामने रखते हैं, और कुछ ऐसे हैं जिनको जो अच्छा लगता है वो हमेशा कहते हैं, खुल के कहते हैं। उन्हीं में से एक है Akshay Kumar. जी हाँ दोस्तों, Akshay Kumar की अगर हम बात करें तो वो जितनी हेल्प करते हैं उतने ही वो अपने विचारों के लिए, अपने बेबाक, अ, बयानों के लिए भी जाने जाते हैं। कल का दिन 5 तारीख थी और कल Rammandir की नींव रखी गई प्रधानमंत्री जी के द्वारा, नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। और कल का दिन बहुत ही शुभ दिन भी था और आप कह सकते हैं एक हिस्टोरिक डे भी था। अब यहाँ पे, अ, काफ़ी एक्टर्स थे, बड़े-बड़े एक्टर्स, सुपरस्टार थे जो कि, अ, इस बात को यानी कि Rammandir के लिए कुछ कहने से बच रहे थे, लेकिन Akshay Kumar ने यहाँ पे ये परहेज नहीं रखा और Akshay Kumar ने खुलकर सामने कहा, कहा भी क्या, उन्होंने फ़ोटोज़ भी शेयर की। अब देखिए, कल का दिन हिस्टोरिक था, ये सबको पता है, और इसी पे Akshay Kumar ने कहा कि आज का दिन बहुत ही हिस्टोरिक है। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि ऐसा लगता है कि दिवाली इस बार जल्दी ही आ गई है। और फिर वो कहते हैं जय श्री राम। साथ साथ मैं आपको बता दूं, उन्होंने फ़ोटो भी शेयर किया है। ये न्यूयॉर्क की एक फ़ोटो है जहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, अ, टाइम स्क्वायर पे, बिलबोर्ड पे जो है अयोध्या का जो Rammandir बनना है, जिसका ये मैप आप कह सकते हैं एक नक्शा दिखाई दे रहा है। वेल, मैं तो यही कहूँगा कि Akshay Kumar ने एक पॉजिटिव कदम उठाया है और यहाँ पे उन्होंने जय श्री राम कहा है। साथ ही साथ उन्होंने फ़ोटो भी शेयर की है न्यूयॉर्क की, जहाँ पे बिलबोर्ड पे श्री राम का जो मंदिर बनने वाला है उसकी फ़ोटोज़ जो है दिखाई जा रही है। वेल, आपको क्या कहना कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं। मुझे लगता है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने यह ऑर्डर दिया है तो मुझे नहीं लगता किसी को अब इस पर, अ, कोई मतभेद होना चाहिए। ये बड़ा देश है, डाइवर्सिटी वाला देश है, बहुत सारे, अ, धर्म, बहुत सारे रिलीजन यहाँ पे रहते हैं, तो सबको एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए। और जब सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया है तो उसे मानना भी चाहिए और साथ ही साथ हर एक रिलीजन के लिए रिस्पेक्ट भी दिखानी चाहिए। और Akshay Kumar ने भी वही किया है। वेल, आपको क्या कहना कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं। सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।